तो दोस्तों कि आपको पता है कि International Renewable Energy Agency यानि कि IRENA की एक रिपोर्ट की माने तो इनका दावा है कि 2050 तक पूरे वर्ल्ड में लगबख 60 मिलियन टर्न्स आफ सोलार पैनल वेस्ट जेनरेट हो जाएगा और अगर हमने इसे proper infrastructure और technology के साथ treat नहीं किया तो यह काफी बड़ा सरदर बन जाएगा आने वाले future में यहाँ पर इंडिया के मामले में जिस तरह से हम देख रहे हैं कि हर साल एक से बढ़कर एक बड़े बड़े वर्ल्ड बिगे सोलार पाक को डेवलप किया जा रहा है और आने वाले समय में यानि कि 2022 का तो इंडिया का target है कि सोलार सेक्टर से हमें 100 गीगा वाट्स की energy पैदा करनी है तो definitely यह काफी अच्छी बात है लेकिन जब इसके life खतम हो जाएगी 25 से 30 साल बात यानि कि 2050 तक पिर यह पूरा कच्रा का भंडार बन जाएगा और अगर हमने इसे proper तरीके से recycle और reuse नहीं किया तो definitely यहाँ पर काफी critical situation बन जाएगी यहाँ पर BTI यानि कि Bridge to India का दावा है कि 2030 तक इस सोलार सेक्टर से इंडिया में लगबग 2 लाक तंस का solar panels का कच्रों का धेर लग जाएगा और 2050 तक तो 1.8 मिलियन टंस यानि कि लगबग 18 लाक तंस का कच्रा का धेर हो जाएगा तो इसी बात से पंदादा लगा सकते हो कि अगर हमने जल ही solar recycling facilities को शुरू नहीं किया तो हमें future में कितने बड़े challenges को face करना पड़ सकता है और इसी issue को address किया है हमारे दो Indians ने अंकित कापासी और किशोर गनेशन और इन्होंने अपनी masters complete की है from Sweden and Spain and these are from Sophies India और इनका एक project है swap project in India यानि कि solar waste action plan यहाँ पर इनका काम है कि जो भी photovoltaic module recycling system के लिए जो भी technical या economical feasibility के आवशकता है तो उनकी यहाँ पर investigation करेंगे और इस पाइलेट project के लिए इन्हें funding मिली है by Signify Foundation and Doin Foundation इसके साथ ही इनकी एक partnership भी है by Poseidon Solar जो की एक Singapore की company है और यहाँ पर recently इन्होंने एक photovoltaic recycling plant को भी develop किया है in Tamil Nadu in India तो इस photo में आप देख सकते हो कि कैसे इस solar panel को recycle किया जा रहा है जो भी हमारे elements है उनको recover करके जो भी waste है फिर उन्हें recycle या पिर अच्छे से trade करके dispose किया जा रहा है तो यहाँ पर इन्होंने first phases के दौरान different stakeholders को identify किया है जो की contribute कर सकते है इस तरह के infrastructure ecosystem को develop करने के लिए साथ ही में जो भी appropriate technology या approaches करने है for local collection और treatment capacity के लिए तो यह सारे काम इन्होंने first phase के दौरान किये है और second phase के दौरान इन्होंने finally एक recycling facility को installed किया है और इसकी जो capacity है फिलहाल तो वो है लगबग 2.5 tons per day and let me tell you this is just a pilot project और future में इसकी capacity को काफी ज्यादा drastically increase किया जाएगा यहाँ पर इन्होंने कहा है कि जो funding इनके partner से मिली है तो उसके help से जो हमारी e-waste dismantling companies है in India तो इनके capacities को भी expand करने में काफी help मिलीगी यहाँ पर local employment को भी बढ़ावा मिलेगा और जिस दर से हम सभी जानते हैं कि जो हमारे other waste streams है तो वो काफी ज्यादा highly unorganized है लेकिन at least इस proper funding के साथ हम एक formal solar waste treatment sector develop कर सकते हैं इन इंडिया यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक PTI की report है managing India solar PV waste यहाँ पर साफसाब बताया गया है कि हमारी जो पैनल से तो उसमें 80% of weight होता है तो वो अकेले aluminium का होता है जो कि फूरी तरह से non-hazardia से इसे हम further use कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर सबसे ज्यादा ध्यान देनी वाली जो बात ह क्रिस्टेलाइन सिलिकॉन का तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि कितने highly dominated है यहाँ पर इसके साथ 7% share is from thin film solar modules लेकिन अब यहाँ पर दो Indians मिलकर इस situation को बदलने वाले है और हाली में आप देख सकते हो कि यहाँ पर इन्होंने कहा है कि September 1 को 2020 के साल में इनका एक पूरी तरह स फुल्ली फंक्शनल प्लांट मौजुद है इन तमिल नाडू और यह प्लांट पोसाइडन सोलार में लोकेटेड है जो कि पियो अनर है सिलिकॉन रिसाइक्लिंग के मामले में इन इंडिया तो जैसे कि मैंने आपको बताए कि शुरुवाती चड़नों में इस capacity होगी 2.5 ट करके इसे fully automated कर दिया जाएगा और as of now देखे तो इंडिया ने लगबग 36 गीगावाट के solar capacity को install कर लिया है इन इंडिया और 2022 तक यह बढ़ जाएगा by 100 गीगावाट्स तो अब बात करते हैं results के बारे में यानि कि यह जो recovery कर रहे है तो वो कितना मुंकिन हो पारा है फिलाल तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि लगबग 60-80% of material को यहाँ पर recover कर लिया जा रहा है और इसमें जो main components हैं तो वो है aluminium, glass, plastic और e-waste जो की junction box और cables में शामिल होते हैं लेकिन स्टिल यहाँ पर जो solar cells में silicon और silver होते हैं तो उनको recover करने के लिए इनके process में थोड़ी और refinement क आवश्रता है और इसी दिशा में ये तेजी से काम भी कर रहे हैं यहाँ पर अंकित ने बताया कि जो हमारी efficiency है यहाँ पर process में तो वो थोड़ी low है हम future में इसे increase करेंगे और इसके साथ ही हम केवल एक ही technology पर ही नहीं पूरी तरह से नेरवर होंगे बलकि हम थोड़ी और न commercial scale में लाने की कोशिश कर रहे है, mechanical delamination तो सब जगा पॉसिबल है, even वो यूरोप में भी किया जा रहा है, जहां पर जो भी mechanical techniques है, of glass separating और aluminium separating तो वो तो सब जगा ही किया जा रहे है, लेकिन यहाँ पर जो main critical task है तो वो है chemical delamination और thermal delamination और यहाँ पर एक काफी भैतरी पर आप देख सकते हो कि किस तरह से पहले process के दोरान panels को बनाया जाता है, फिर इन्हें install किया जाता है, और जब इनकी life खतम हो जाती है, तो इन्हें retire कर दिया जाता है, इनको पूरी तरह से degraded modules को fake दिया जाता है, and this is the end of life management, उसके बाद एक बड़ा असा question mark, क्योंकि पर किसी को पता ही नहीं कि आगे क्या करना है, तो अगर government जरा से भी concerned है regarding all these issues, तो उन्हें जल से जल policy लानी पड़ेगी, यहाँ पर recycling technologies और standards develop करने पड़ेगे, जिसके लिए initially थोड़े पैसे खर्च करने पड़ेगे, लेकिन future में यहाँ पर economic opportunities भी generate होगी, फिर finally हम अपने recycle फैसलीटेस से raw materials को recover कर लेंगे, again they will go in process, यहाँ से फिर से panels install किये जाएंगे and the cycle will go on, तो यह है एक perfect sustainability का example और आने वाले समय में, this example you will see in India, यहाँ पर finally किशोर जी कहते है कि इन्हें इंडिया में बिल्कुल भी awareness नहीं दिख रहे regarding photovoltaic waste management, यहाँ पर waste के pile बनते जा रहे, इ एक project swap की तरह हीं का project है, तो वो proactively काम कर रहा है, इस waste को manage कने की दिशा में, जिसके चलते हम हमारे near future में at least इस sector में थोड़े sustainable बन पाए, और future में वो ऐसे organizations के साथ partnership करना चाते हैं, जिन में एक higher potential हो to manage photovoltaic waste, so definitely it is very inspiring to see that Indians are addressing these Indian issues, साथ ही में वो अपने innovations के साथ इन problems को manage कने क भी कोशिश कर रहे हैं, so that's it for today, तो अगर आपको वीडियो पसंद आए है, then please hit that like बटन, साथ ही में चैनल को subscribe कीजी और share कीजी इस वीडियो का अपने friends and families के साथ, मिलेंगे दुबार एक new fresh वीडियो के साथ, till then goodbye and take care. झाल